भावियों और भेनों, इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी राष्ट के सामर्थ का सबसे बड़ा स्त्रोथ होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर में भी कनेक्टिविटी राष्ट की नसे होती है, नाडिया होती है। जितनी बहतर ये नसे होती हैं, उतना ही स्वास्थ और सामर्थवान कोई राष्ट होता है। आज जब भारत दुनिया की बड़ी आर्थिक ताकत बनने के राष्टेपर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है। तब बहतरीन कनेक्टिविटी देश की प्रात्मिक्ता है। इसी सोच के साथ बिते छे सालों से भारत में आधुनिक कनेक्टिविटी के हर पहलू पर फोकस के साथ काम किया जा रहा है। हाइवे हो, रेलवे हो, एरवे हो, वाटरवे हो या फिर आइवे आर्थिक रप्तार के लिए जरूरी इन पांचों पहियों को ताकत दी जा रही है। गती दी जा रही है। इस्टन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर इसके एक बड़े सेक्षन का लोकारपन भी इसी दिशा में बहुत बड़ा कदम है। साथियों, ये डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर इनको अगर सामान ने बोल चाल की भाशा में कहें हैं, तो माल गाड़ियों के लिए बने विशेश ट्रेक हैं, विशेश व्यवस्ताएं हैं। इनकी जरुरत आखिर देश को क्यों पड़ी हैं, हमारे खेत हो, उद्योग हो या फिर बाजार, ये सब माल डुलाई पर निर्भर होते हैं। कहीं कोई फसल उखती हैं, उसको देश के अलगले हिस्सों में पहुंचाना पड़ता है, एक्सपोर्ट के लिए बंदर गाहों तक पहुंचाना पड़ता है, उसी तरह उद्योगों के लिए कहीं से कच्चा माल समंदर के रास्ते से आता है, उद्योग से बना माल बाजार तक पहुंचाना ना होता है, या फिर एक्सपोर्ट के लिए उसको फिर बंदर गाहों तक पहुंचाना पड़ता है, इस काम में सबसे पड़ा माध्यम हमेशा से ही रेलवे रही है, जैसे जैसे आबादी बढ़ी, आर्थेववस्ता बढ़ी, तो माल दूलाई के इस नेट पर दबाव भी बहुत बढ़ता गया, समस्या ये थी कि हमारे हाँ यात्रियों की ट्रेने और माल गाडिया दोनों एकी पट्री पर चलती है, माल गाडी की गति धीमी होती है, ऐसे मैं माल गाडियों को रास्ता देने के लिए यात्री ट्रेनों को स्टेशन पर रोका जाता है इससे पैसेंजर ट्रेन भी समय पर नहीं पहुँच पाती है और मालगाड़ी भी लेट हो जाती है मालगाड़ी की गती जब दीमी होगी जगह जगह रोक टोक होगी तो जाहिर है ट्रांस्पोर्टेशन की लागत जदा होगी इसका सीधा असर हमारे खेती खनी जुद्पाद और अउद्यों की जुद्पादों की कीमत पर पड़ता है महेंगे होने के कारण वो देश और विदेश के बाजारों में होने वाली परधा में टीक नहीं पाते हैं हार जाते हैं भाई और बहनों इसी स्थित्य को बदलने के लिए फ्रेट कोरिडोर की योजना बढाई गई शुरू में दो डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर तयार करने की योजना है पूर्वी डेडिकेट फ्रेट कोरिडोर पंजाब के अध्योगिक सर लुध्याना को पस्चिम मंगाल के दानकुनी से जोड रहा है सेंकडो किलोमेटर लंबे इस रूट में कोईला खाने हैं थर्मल पावर प्लांट है अध्योगिक शहर है इनके लिए फीडर मार्ग भी बनाए जा रहे हैं वहीं पस्चिमी डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर महराष्ट में जेन पिटी को उत्तर पंदेश के दादरी से जोडता है लगवग 1500 किलोमीटर के इस कोरिडोर में गुजरात के मुंद्रा, कांडला, पीपावाव, दहेज और हजीरा के बड़े बंदर गाहों के लिए फिडर मार्ग होंगे इन दोनों फ्रेट कोरिडोर के इजगीद दिल्ली, मुंबई इंडुस्टियल कोरिडोर और अमुर्शर, कोलकाता इंडुस्टियल कोरिडोर भी विक्सित किये जा रहे हैं इसी तरह उत्तर को दक्षिन से और पूरब को पस्चिम से जोडने वाले ऐसे विशेश रेल कोरिडोर से जुड़ी जरूरी प्रक्रियाएं पूरी की जा रही हैं भाई और भेहनों, माल गाड़ियों के लिए बनी इस प्रकार की विशेश रुविधाओं से एक तो भारत में यात्री ट्रेन की लेट लतीफी समस्या कम होगी दूसरा ये कि इससे माल गाड़ी की स्पीड भी तीन गुना से ज़्यादा हो जाएगी और माल गाड़ियां पहले से दो गुना तक सामान की डुलाई कर पाएगी क्योंकि इन ट्रेक पर डबल डेकर यानि डिब्बे के उपर डिब्बा ऐसी माल गाड़ियां चलाई जा सकेगी माल गाड़िया जब समय पर पहुंचती और पहुंचेगी तो हमारा लॉजिस्टिक नेटवर्क सस्ता होता जाएगा हमारा सामान पहुंचाने का जो खर्च है वो कम होने के कान सामान सस्ता होगा जिसका हमारे निद्यात को लाब होगा यही नहीं देश में उद्योग के लिए बहतर माहोल बनेगा इस अब डूइंग बिजनेस बढ़ेगी निवेश के लिए भारत और आकरशक बनेगा देश में रोजगार के स्वरोजगार के अनेक नए अवसर भी तयार होंगे